नमस्कार। आज की कविता एक नए भा, नई भाषा में, ब्रज भाषा में, नरोत्तम दास कृत सुदामा चरित। यह एक लघु काव्य है जो श्री कृष्ण और सुदामा की मैत्री के बारे में है। यह कहानी हम सबको चिर परिचित है। इसी काव्य के कुछ अंश, कुछ पंक्तियाँ आज मैं आपको सुनाऊँगी। इन पंक्तियों में सुदामा और उनकी पत्नी के बीच का संवाद है, जिसमें उनकी पत्नी आग्रह करती हैं कि सुदामा श्री कृष्ण के पास जाएँ और अपनी गरीबी मिटाने के लिए, दरिद्रता मिटाने के लिए उनसे कुछ मदद मांगें। सुदामा नहीं जाना चाहते, वो झिझकते हैं, झेपते हैं। बचपन के दोस्त, अपने गुरु भाई श्री कृष्ण जो अब द्वारका के राजा हैं, उनके पास जाने से वो बहुत शर्माते हैं। किंतु पत्नियाँ तो पत्नियाँ होती हैं। आखिर जाते हैं सुदामा श्री कृष्ण की नगरी और वहाँ उनसे मिलते हैं, उनके लिए कुछ ले जाते हैं। श्री कृष्ण से कैसा मिलन होता है, वापस आकर उन्हें अपने गाँव में क्या दिखता है, ये सारी चीज़ें आपको इन पंक्तियों में सुनाई देंगी। ब्रज भाषा गुड़ में घोली हुई एक मीठी भाषा है। इससे मीठी भाषा ढूंढना बहुत मुश्किल है। तो सुनिए नरोत्तम दास कृत सुदामा चरित की कुछ पंक्तियाँ। मैं पद्य का सार हिंदी में बताऊँगी और फिर वो पद्य तो ब्रजभाषा में ही आगे चलेगा। सबसे पहले ज्ञान के सामने धन की महत्वहीनता सुदामा पत्नी को बताते हैं, जब पत्नी कहती हैं कि धन के लिए उन्हें अपने मित्र श्री कृष्ण के पास जाना चाहिए। शिक्षक हो सिगरे जग के तिये, ताको कहाँ अब देती है शिक्षा। जे तप के परलोक सुधारत, संपत की तिनके नहीं इच्छा। मेरे हिये हरि के पद पंकज, बार हजार ले देखी परीक्षा। औरन को धन चाहिए बावरी, ब्राह्मण को धन केवल भिक्षा। लेकिन सुदामा पत्नी अपनी गरीबी का बखान करती हैं और कहती हैं कि इस गरीबी को दूर करना ज़रूरी है। कोदो सवा जुरितो भरी पेट, तो चाहती ना दधी दूध मठौती। सीत बती तत जो सिसियातही, हौं हटती पे तुम्हें न हटौती। जो जनती न हितु हरि सो तुम्हें, काहे को दारी के पेली पठौती। या घर ते न गयो कब हूँ पिय, टूटो तवा अरु फूटी कठौती। सुदामा उत्तर देते हैं, छाड़ी सबे जक तो ही लगी बक, आटहु जाम यहे झक ठानी। जात ही दे है लड़ाए लढ़ा भरी, लय है लदाए यहे जिय जानी। पाऊँ कहाँ ते अटारी अटा, जिनको विधि दीनी है टूटी सी छानी। जे पे गिद्र लिखो है ललाट तो, काहू पे बेटी न जाए अयानी। लेकिन पत्नी की बात तो आखिर माननी ही पड़ती है। उसके सिवा कोई चारा न देख सुदामा कहते हैं कि अगर मैं जाऊं भी तो आखिर कृष्ण के लिए क्या उपहार ले जाऊं।
द्वारका जाहू जू द्वारका जाहू जू, आठहु जाम यहे झक तेरे। जो न कहो करिए त बड़ो दुख, जय कहाँ अपनी गति हेरे। द्वार खरे पबु के छरिया तहाँ, भूपति जान न पावत नेरे। पांच सुपारी ते देखु विचार के, भेंट को चारी न चाउर मेरे। एक पोटली भुने चावल या चूड़ा का उपहार लेकर सुदामा कृष्ण से मिलने द्वारका जाते हैं। उनकी महल का द्वारपाल फटे हाल सुदामा के बारे में स्वामी को बताता है। यह वर्णन हृदय विदारक है और इसका चित्र आपकी आंखों के सामने बिल्कुल लिख सा जाता है। सुनिए। सीस पगा न जगा तन में प्रभु, जाने को आही बसै किस ग्रामा। धोती फटी सी लटी दुपटी अरु, पाए उपानह की नहीं सामा। द्वार खड़ियो द्विज दुर्बल एक, रहियो चकीसों वसुधा अभिरामा। पूछत दीन दयाल को धाम, बतावत आपनो नाम सुदामा। श्री कृष्ण सुदामा का नाम सुनते ही भागकर उन्हें अंदर ले आते हैं और उनकी दशा पर अत्यंत दुखी होते हैं। ऐसे बेहाल बेवाइन सौ पग, कंटक जाल लगे पुनि जोए। हाय महादुख पायो सखा तुम, आए इतै न कितै दिन खोए। देखी सुदामा की दीन दशा, करुणा करि के करुणा निधि रोए। पानी परात को हाथ छुओ नहीं, नैनन के जल से पग धोए। सुदामा अपने भुने चावल चूड़े का उपहार देने में सकुचाते हैं, पर भगवान श्री कृष्ण से छीन कर लेते हैं और स्वाद लेकर खाते हैं, बचपन की बातें याद दिलाते हैं। आगे चना गुरु मातु दिए त, लिए तुम चाबी हमें नहीं दीने। श्याम कहियो मुस्काए सुदामा सो, चोरी की बानी में हो जु प्रवीणे। पोटरी कांख में चापी रहे तुम, खोलत नहीं सुधारस भीने। पाछली बानी अजौ न तजी तुम, तैसई भाभी के तंदुल कीने। इसके बाद कुछ दिन वहां रहकर फिर सुदामा वापस अपने ग्राम आते हैं। भगवान कृष्ण ने सुदामा को विदाई में कुछ न दिया, किंतु जब वो अपने ग्राम वापस आते हैं तो क्या देखते हैं? सोने के महल स्वरूप उनका एक नया घर आ गया है। उसको देखकर वो चकित रह जाते हैं और भगवान कृष्ण का मन ही मन धन्यवाद करते हैं। वैसे ही राज समाज बने, गजबाजी घने मन संभ्रम छायो। वैसे ही कंचन के सब धाम है, दारिक के महिलों फिर आयो। भौन बिलोकिबे को मन लोचत, सोचत ही सब गांव मझायो। पूछत पाड़े फिरे सब सो, पर झोपड़ी को कहूँ खोज न पायो। कै व टूटी सी छानी हती कहाँ, कंचन के सब धाम सुहावत। कै पग में पनही न हती कहाँ, ले गजराज हूँ ठाड़े महावत। भूमि कठोर पे रात कटे कहाँ, कोमल सेज पे नींद न आवत। कै जुरतो नहीं को दो सवा प्रभु, कै परताप ते दाख न भावत। ये थी कृष्ण और सुदामा की मैत्री।